स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे। और स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Class 12th के हिस्ट्री के Chapter नंबर 2 के MCQ के ऊपर। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे हम, जो कि आपके Cbse Exam में आते हैं। तो गाइस, इससे पहले हमने अपने हिस्ट्री के Chapter नंबर 1 के ऊपर बात करी थी, ईंटें मनके तथा अस्थियाँ। तो काफ़ी अच्छी वीडियो रही वो, और उसमें काफ़ी लॉन्ग वीडियो थी, थक चुके थे हम। और लास्ट में मुझे खुद नहीं पता पड़ रहा था कि मैंने क्या बोल दिया, जैसे कि मैंने 43 को 23 बोल दिया था, तो काफ़ी थक गए थे। लेकिन एक अच्छी बात ये रही कि उसमें नॉलेज काफ़ी अच्छी रही और आपका पूरा Chapter कवर हुआ। तो उसमें मैंने आपको 50, तकरीबन 50 के करीब MCQ मैंने आपको करवाए, और पूरे अगर आपने ध्यान से उसको देखा है तो पूरे Chapter को कवर किया है और एक डेमो दिखाया था कि हाँ, इस प्रकार से आपके पूछे जा सकते हैं MCQ आपके एग्जाम में। तो कुछ इस प्रकार से ही हम बात करेंगे इस वाली वीडियो में। अगर आपने MCQ की वो वाली वीडियो नहीं देखी है Chapter नंबर 1 की, तो उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। साथ के साथ हमने अपने यूट्यूब चैनल पर Class 12th की हिस्ट्री के नोट्स की सीरीज़ अवेलेबल करा रखी है। गाइस, मैं बोल रहा हूँ कि आप एक बार नोट्स की वीडियो देख लीजिए, आपका पूरा Chapter क्लियर हो जाएगा। और आप उसके बाद ये MCQ की वीडियोस देखिए, आप फटाफट आंसर दोगे। तो गाइस चलिए टी टेस्ट खेलेंगे यहाँ पर, अपने ब्रेन में आपको सोचना है। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट करें सीधे अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो Class 12th history MCQ। तो भाई जितने भी MCQ हैं सभी के सभी एनसीईआरटी बुक से लिए गए हैं। तो आप अपनी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन देखिए भाई, पहला क्वेश्चन है ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपियों का अर्थ किसने प्रतिपादित किया। मतलब कि जो ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि थी उसका अर्थ किसने निकाला था। तो उसके लिए चार ऑप्शन दिए हैं, रॉबर्ट हर्बल ने, बी जेम्स प्रिंसेप ने, या सी कनिंघम ने, या डी इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन दिए हैं। देखिए दिमाग लगाइए, सबसे पहले रॉबर्ट हर्बले नाम का कोई भी व्यक्ति Chapter नंबर 2 में है ही नहीं है, हमने पढ़ा ही नहीं है। बी की बात करें तो जेम्स प्रिंसेप, याद आया कुछ, जेम्स प्रिंसेप। सी कनिंघम। तो ये दो नाम हमको ऐसे लगे जो कि हमने यहाँ पूरे Chapter 2 में भी पढ़े हैं और बुक में भी देखा है हमने। तो देखिए जेम्स प्रिंसेप इसका सही आंसर है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने भी यही सोचा होगा, जेम्स प्रिंसेप इसका सही आंसर है। और James Prinsep East India Company में कार्यरत थे, एक कार्य करने वाले कर्मचारी थे। तो जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि का अर्थ निकाला था। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 भी काफ़ी अच्छा है। तो क्वेश्चन नंबर 2 है हमारा, महाजन पदों की कुल संख्या डैश थी। तो ये पूछ रहा है कि महाजन पदों की कुल कितनी संख्या थी। तो महाजन पदों की संख्या के लिए चार ऑप्शन दिए हैं। ऑप्शन ए है 18, ऑप्शन बी है 9, ऑप्शन सी है 16 और ऑप्शन डी है 24।
अगर हमने एनसीईआरटी बुक पढ़ी है तो हमको अच्छी तरीके से मालूम है कि महाजनपदों की कुल संख्या 16 थी। इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर तीन के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा, प्रत्येक महाजनपद की एक डैश होती है। तो ये पूछ रहा है कि प्रत्येक महाजनपद की एक डैश होती है, क्या होती है? ऑप्शन दे रखे हैं, ए रानी होती है, बी पहाड़ी होती है, या सी राजधानी होती है, या डी इनमें से कुछ नहीं होती है। क्या है इसका सही आंसर? तो चलिए, उम्मीद है कि आपने सोच लिया होगा। इसका सही आंसर है सी, प्रत्येक महाजनपद की एक राजधानी होती है। चलिए फटाफट क्वेश्चन नंबर चार की बात कर लें। क्वेश्चन नंबर चार है हमारा, धर्मशास्त्रों या जो धर्मसूत्र होते हैं, तो धर्मसूत्रों धर्मशास्त्रों की जो एक ग्रंथ हैं, इनकी रचना किस भाषा में की गई या शुरू की गई? तो धर्मसूत्रों और धर्मशास्त्रों नामक ग्रंथों की रचना किस भाषा में की गई थी? ये MCQ का हमारा क्वेश्चन नंबर चार है। इसके ऑप्शन है ए संस्कृत भाषा में, बी प्राकृतिक भाषा में, सी पाली भाषा में, या डी फारसी भाषा में। सोच लिया दिमाग में? चलिए इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, संस्कृत भाषा में धर्मसूत्र और धर्मशास्त्रों की ग्रंथों की रचना शुरू की थी। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं, और क्वेश्चन नंबर पाँच भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि सही और गलत की पहचान करो, इस प्रकार से भी आपके MCQ पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पाँच है, शासकों का काम किसानों, व्यापारियों और शिल्पकारों से कर तथा भेंट वसूलना होता था। ये एक उसने हमको एक लाइन दी है और बताना है कि सही है कि गलत है। शासकों मतलब कि जो राजा थे उनका काम था किसानों, व्यापारियों और शिल्पकारों से कर, मतलब कि जो टैक्स था उसको और भेंट जो उपहार थे उनको वसूलना होता था। क्या ये सही है या गलत है ये बताना है। तो ए ऑप्शन है इसका गलत है ये, बी ऑप्शन है इसका सही है, या सी ए और बी दोनों ही गलत हैं, या डी इनमें से ऐसा कोई है ही नहीं है। तो क्या है इसका सही आंसर? देखिए हमने पढ़ा है पूरा चैप्टर, तो हमें इसका आंसर मालूम है कि इसका राइट आंसर है बी। ये बिल्कुल सही है, एक राजा या एक शासक का यही काम होता है। चलिए स्टूडेंट फटाफट बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर छः की, और क्वेश्चन नंबर छः काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रोबेबिलिटी भी आने की। क्वेश्चन नंबर छः है, मगध का संबंध आधुनिक भारत के किस राज्य से है? तो कहाँ पर है मगध आज के भारत में, कौन सा राज्य है वो? सोच लिया? चलिए इसका राइट आंसर है बिहार। ओके चलिए फटाफट क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, मगध की सेना में ज्यादातर किस जानवर की महत्वता थी? तो अगर आपने मगध का टॉपिक पढ़ा है चैप्टर नंबर टू में, तो हमने उसमें देखा है कि मगध की सेना काफ़ी मजबूत थी, क्योंकि उनकी सेना में एक ऐसा जानवर था जो काफ़ी ताकतवर था। जी हाँ, आप बिल्कुल सही अंदाज़ा लगा रहे हो। चलिए चेक करते हैं आपने क्या सोचा था फर्स्ट टाइम, क्योंकि यहाँ पे ब्रेन टी टेस्ट हो रहा है MCQ का, मतलब कि आपको क्वेश्चन मैंने बताया, चार ऑप्शन दिए और तुरंत जो आपके दिमाग में सबसे पहले जो थॉट्स आया कि हाँ यार इसका आंसर तो ये हो सकता है, तो वहाँ चेक हो रहा है। ये नहीं कि यार ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, नहीं, जो फर्स्ट टाइम आपको लगा कि हाँ ये हो सकता है। तो चलिए, मगध की सेना में ज़्यादातर किस जानवर की महत्वता थी? चार ऑप्शन है, ए हाथी की, बी घोड़े की, सी बैल की या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ए हाथी की। चलिए फटाफट क्वेश्चन नंबर एट की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, राजगाह शाब्दिक अर्थ होता है। राजगाह शब्द का साब जो शाब्दिक है, इसका मतलब कि जो मीनिंग है वो क्या होती है? ए राजा की नगरी, बी राजाओं का घर, या सी राजाओं की राजधानी, या डी इनमें से कोई नहीं। हमने पढ़ रखा है और हमको मालूम है, तो क्या है सोच लिया। चलिए बी इसका राइट आंसर है, राजाओं का घर। राजगाह का मतलब होता है राजाओं का घर। चलिए फटाफट क्वेश्चन नंबर नौ की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ भी काफी अच्छा है। मगध की प्राचीन राजधानी का क्या नाम था? मगध की प्राचीन राजधानी क्या थी, या पुरानी राजधानी बोल सकते हैं, प्राचीन मतलब पुरानी। तो चार ऑप्शन दिए हैं, A Pataliputra, B Patna, C Bihar और डी इनमें से कोई नहीं। मुझे पता है कि आपने बिल्कुल सही सोचा है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जो स्टूडेंट अगर कंफ्यूज हैं पाटलिपुत्र और पटना में और बिहार में, तो मैं उनके थोड़ी ये कंफ्यूजन दूर कर दूं कि देखो प्राचीन का मतलब होता है पुरानी, ठीक है। तो यहाँ पर दो राजधानी हमको दिखाई दे रही हैं। अगर आपने सी सोचा है बिहार, तो आपने समझ लो चैप्टर पढ़ा ही नहीं है, क्योंकि बिहार राजधानी तो होती नहीं है। तो सी को तो काट दो, और मैंने लीक बात कर दी कि दो है यहाँ पे, तो ये डी वाला भी हटा दो, सी और डी तो हटा दो। अब ये बचे ए और बी, पाटलिपुत्र और पटना। देखो पटना भी राजधानी है, पाटलिपुत्र भी राजधानी है, तो कौन सा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर है ए, पाटलिपुत्र। मगध की सबसे पुरानी राजधानी, एक प्राचीन राजधानी है मगध की पाटलिपुत्र। चलिए ज़्यादा इसको खींचते नहीं है। क्वेश्चन नंबर दस है, क्वेश्चन नंबर दस है हमारा, मौर्य साम्राज्य का संबंध किस महाजनपद संबंधित है? मौर्य साम्राज्य का संबंध किस महाजनपद से संबंधित है? सोलह महाजनपद होते हैं, ये हमने जान लिया। अगर उनके नाम नहीं मालूम है तो एनसीईआरटी किताब पढ़ लो, ठीक है। तो सोलह महाजनपद में से मौर्य साम्राज्य का संबंध कौन से महाजनपद से है? ऑप्शन है ए अवंती महाजनपद से है, या बी पांचाल महाजनपद से है, या सी मगध का जो महाजनपद है उससे मौर्य साम्राज्य का संबंध है, या डी इनमें से कोई नहीं। नॉर्मली ये सभी इसका आंसर जानते हैं सी।
मगध एक महाजनपद है जहां पर मौर्य साम्राज्य की स्थापना हुई थी। चलिए स्टूडेंट फटाफट बात कर लेते हैं हमने क्वेश्चन नंबर 11 की। तो क्वेश्चन नंबर 11 है हमारा, मगध की राजधानी पाटलिपुत्र का आधुनिक नाम क्या है? तो हमको तो पता है कि प्राचीन राजधानी तो पाटलिपुत्र है, अब आधुनिक राजधानी कौन सी है, मतलब कि जो फिलहाल की वर्तमान में जो मगध की राजधानी है वो कौन सी है? मगध की राजधानी पाटलिपुत्र का आधुनिक नाम, चार ऑप्शन दिए हैं, A Bihar, B Patna, C Ara और डी इनमें से कोई नहीं। तो जनरली सबको मालूम है बी पटना। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, मगध में मौर्य साम्राज्य का उद्देश्य कब हुआ? सॉरी यहाँ पर एक गलत कर रखा है, ये यहाँ पे गलत कर रखा है। ये पूछ रहा है मगध में मौर्य साम्राज्य का उद्भव, उद्भव पूछ रहा है, उद्भव कब हुआ? तो मगध में मौर्य साम्राज्य का उद्भव कब हुआ, इसके लिए चार ऑप्शन है। ए लगभग 321 ईसा पूर्व, बी लगभग 300 ईसा पूर्व, सॉरी यहाँ पे भी गलत कर रखा है, देखिए यहाँ पे दो दो बी हैं, इसको आप सी मान लीजिए, तो सी है हमारा लगभग 400 ईसा पूर्व और डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका राइट आंसर है ए लगभग 321 ईसा पूर्व। तो देखिए गाइस जो गलतियां थी मैंने आपको बता दिया, माफ़ी चाहता हूँ कि थोड़ी सी गलती हो गई, लेकिन इतनी गलतियों पे ध्यान नहीं देना है, आपकी नॉलेज के लिए बनाई गई है वीडियो। तो देखिए हमने यहाँ पे एक नॉलेज ले ली कि मगध में जो मौर्य साम्राज्य का उद्भव हुआ था या जो स्थापना हुई थी या जो ये चला जब तक, ये लगभग 321 ईसा पूर्व, ईसा मसीह के पूर्व के बाद ये जो मौर्य साम्राज्य था इसकी नींव गड़ी। चलिए क्वेश्चन नंबर फटाफट अपने तेरह के ऊपर बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है हमारा, मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? गाइस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपने चैप्टर नंबर टू पढ़ लिया, राजा किसान तथा नगर, इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं मौर्य साम्राज्य के पूरा इतिहास। तो मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ रहे हैं और अगर आपसे कोई क्वेश्चन नंबर दो के ऊपर बात करता है तो आप बताओगे अच्छा वो मौर्य साम्राज्य वाला, वो मौर्य साम्राज्य वाला। तो भाई हमको अगर ये मालूम नहीं है कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी, कौन थे इसके संस्थापक, तो it means कि हमारे चैप्टर के बारे में कुछ मालूम ही नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको दे रहा हूँ कमेंट सेक्शन के लिए, वीडियो आप देख रहे हो तो ये आप बताओगे कि मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन थे। चार ऑप्शन है, ए सम्राट अशोक, बी बिंदुसार, सी चंद्रगुप्त और डी है चाणक्य। कौन है इन चारों में से मौर्य साम्राज्य का संस्थापक? फटाफट कमेंट सेक्शन में बता दो और दिखा दो कि हमने इस चैप्टर को बहुत ही अच्छे से पढ़ा है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की। कलिंग आधुनिक भारत के किस राज्य में संबंधित है?
तो भाई ये काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन है, कलिंग आधुनिक भारत के किस राज्य से संबंधित है? चलिए देखते हैं। तो चार ऑप्शन है, A Orissa, B Bihar, C Uttar Pradesh, D Gujarat. तो भाई मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन नंबर चौदह में मुझे थोड़ा सा डाउट है, लेकिन मैं यहाँ पे कर दे रहा हूँ, आप चेक कर लेना। तो मुझे जहाँ तक इसका सही आंसर लग रहा है, इसका सही आंसर है ए उड़ीसा। आप एक बार चेक कर लेना प्लीज़। चलिए देखिए, ऐसा मत बोलना कि कुछ गलत बता दिया, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ प्लीज़ इसको चेक कर लेना क्वेश्चन नंबर चौदह को, क्योंकि मुझे भी डाउट है इसमें। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, आरंभिक भारत का सर्वप्रसिद्ध शासक कौन था? मतलब कि जैसे जैसे भारत का एक उद्भव हो रहा था, आरंभिक हो रहा था, सबसे प्रसिद्ध राजा कौन था उस समय? A Ashoka, B Bindusara, C Chandragupta और डी इनमें से कोई नहीं। कौन था? A Ashoka, B Bindusara, C Chandragupta. सोच लिया? चलिए ए है इसका सही आंसर अशोक। जब भी हम मौर्य साम्राज्य के बारे में बात करते हैं तो हमें बस ज़्यादा से ज़्यादा दो ही बातें याद रहती हैं कि एक उसका संस्थापक कौन था और एक उसमें सबसे ज़्यादा फेमस था अशोक सम्राट, चक्रवर्ती अशोक सम्राट। हर किसी के जबान पर रहता चक्रवर्ती अशोक सम्राट, तो सबको मालूम है सबसे फेमस था, सबसे प्रसिद्ध था चक्रवर्ती अशोक सम्राट। और मैं यहाँ पर आपको एक बात विशेष और ये दे दूं, MCQ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके हिसाब से नहीं आएंगे C B X, C B S E exam में। उसकी कंडीशन होती है, जिस कंडीशन में, जिस रेफरेंस में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा उसी रेफरेंस में आपको आंसर देना है। ऐसा नहीं है जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे पूछा आरंभिक भारत का सर्वप्रसिद्ध शासक कौन है, तो यहाँ पर अगर आपको चार ऑप्शन दिए हैं और उसमें से अशोक नहीं दे रखा है ऑप्शन, बल्कि कोई और दे रखा है, तो आप देखिए कि उसके बाद अशोक के बाद कौन सा सुप्रसिद्ध शासक रहा है, तो उसका नाम लिख दीजिए। तो कंडीशन के हिसाब से देखिए आप उसमें, तो इसमें अशोक दे रखा है और हमको मालूम भी है कि अशोक बहुत ज़्यादा फेमस भी है, तो अशोक इसका सही आंसर है। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सोलह है, मेगस्थनीज द्वारा लिखित पुस्तक का क्या नाम है? तो हमने ये पढ़ रखा है। चलिए बात करते हैं कि मेगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी। इसके लिए चार ऑप्शन दे रखे हैं, देखिए आपको समझ में आ रहा है। A Arthashastra, B the Maurya empire, C Indica और डी इनमें से कोई नहीं। तो भाई ऐसे कैसे नहीं लिखी यार, मेगस्थनीज के बारे में हमने पढ़ा है, पूरा चैप्टर पढ़ रखा है। चलिए तैयारी अच्छी हो रही है। देखिए पहले ए अर्थशास्त्र, कुछ याद आ रहा है, बी द मौर्य एम्पायर और सी इंडिका। इंडिका इंडिका सही पकड़े हो, इसका सही आंसर है सी इंडिका। फटाफट बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, चाणक्य द्वारा लिखित पुस्तक का क्या नाम है? चाणक्य जी ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो ऑप्शन दे रखे हैं A Arthashastra, B Indica, C the Maurya empire और डी है इनमें से कोई नहीं। तो आप देख सकते हो कि इंडिका का तो हमको मालूम पड़ गया कि मेगस्थनीज जी ने लिखी है, हमने क्वेश्चन नंबर सोलह में बात कर ली। और हमने क्वेश्चन नंबर सोलह में देखा था कि द मौर्य एम्पायर उसमें भी था, इसमें भी है। तो अब ये ऑप्शन ए और सी में से लगता है, तो ऑप्शन ए और सी में से आपको मालूम है। चलिए, तो इसका राइट आंसर है ए, अर्थशास्त्र। चाणक्य जी ने अर्थशास्त्र बुक लिखी थी। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह काफ़ी अच्छा है, एक आपके लिए जनरल क्वेश्चन भी रहा है। ये कैसे रहा है बताता हूँ। देखिए जरूरी नहीं कि ये पूरे चैप्टर में हो, लेकिन एक नॉर्मली पूछते हैं कि चाणक्य को और क्या नाम से जानते हैं। तो क्वेश्चन नंबर अठारह है कि चाणक्य को डैश बी कहा जाता है और किस नाम से जानते हैं चाणक्य को और क्या कहा जाता है? ए योद्धा, बी राजाओं का राजा, या सी कौटिल्य, या डी इनमें से कोई नहीं। तो एक जनरल क्वेश्चन होता है कि यार हमको मालूम होना चाहिए कि चाणक्य को और किस नाम से जानते हैं। तो चार ऑप्शन है, इन चार ऑप्शन में से किस कौन सा हो सकता है, सोच लिया। चलिए इसका राइट आंसर है सी कौटिल्य। कौटिल्य का मतलब होता है एक चालाक, चतुर, बुद्धिमान, जो कि चा, चाणक्य थे, तभी तो इतना बड़ा मौर्य साम्राज्य संस्थापित कर दिया चंद्रगुप्त के द्वारा। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 19 भी काफ़ी अच्छा है। तो क्वेश्चन नंबर 19 है, मौर्य की जानकारी के स्रोतों में से एक सुप्रसिद्ध संस्कृत की कृति कौन सी है? देखिए वैसे तो बहुत सारे स्रोत हैं मौर्य साम्राज्य की जानकारी के लिए, लेकिन यहाँ पर कंडीशन ये दी है कि संस्कृत की ऐसी कोई कृति, संस्कृत में ऐसी कौन सी कृति है जहाँ से मौर्यों की जानकारी हमको मिलती हो। तो चार ऑप्शन है, ए वांग्मय, बी धर्मशास्त्र और धर्मसूत्र ग्रंथ, और सी है निधि नदित, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए चार तो है इसमें, लेकिन डी को भूल जाओ कि इनमें से कोई नहीं, क्योंकि है इसी में से है, इन तीनों में से ही है, ए बी सी में से ही है। तो देखिए यहाँ पर बी भी हो सकता था इसका, धर्मशास्त्र और धर्मसूत्र ग्रंथ में भी हमने मौर्यों के बारे में पढ़ा है, जहाँ पर अशोक सम्राट के बारे में काफ़ी कुछ बताया है, लेकिन इसमें कंडीशन दे रखी है कि संस्कृत की कृति होनी चाहिए। तो ए और सी दोनों ही संस्कृत की कृति हैं, निधि निदित और ए है वांग्मय। तो निधि निदित तो है, लेकिन वांग्मय इसका सही आंसर है, वांग्मय इसका सही आंसर है। वांग्मय में सम्राट अशोक के बारे में बता रखा है, मौर्य साम्राज्य के बारे में बता रखा है, तो इसका ए है वांग्मय। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 20 मुझे काफी अच्छा लगा। सुवर्णगिरी का शाब्दिक अर्थ क्या है? सुवर्णगिरी एक शब्द है, इसका शाब्दिक अर्थ है, इसके मतलब क्या होता है? ए सोने से गिरा, बी सोने के पहाड़, और सी सोने की बारिश, डी इनमें से कोई नहीं। देखिए ये हमारी एनसीईआरटी बुक में भी है, लेकिन आपकी अगर हिंदी की व्याकरण अच्छी है, आपने पर्यायवाची जो पढ़े हैं अगर वो पढ़े हैं, तो अगर आपको ये एनसीईआरटी में नहीं भी मालूम है, आपको याद भी नहीं रहा, तो थोड़ा दिमाग लगाओ। सुवर्ण का मतलब होता है सोना, गिरी का मतलब क्या होता है पर्यायवाची? गिरी का पर्यायवाची क्या मतलब होता है, समझ गए ना? चलिए आपने बिल्कुल सही पकड़ा। तो इसका राइट आंसर है बी, सोने के पहाड़। स्वर्ण मतलब सोने, गिरी मतलब पहाड़। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 भी काफ़ी अच्छा है। तो क्वेश्चन नंबर 21 है हमारा, स्वर्णगिरी आधुनिक भारत के किस राज्य में स्थित है? मतलब कि जो सोने के पहाड़ हैं वो आज के भारत के कौन से राज्य में हैं? तो ए है तमिलनाडु, बी है कर्नाटक, सी है बिहार, डी है उड़ीसा। कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है बी, कर्नाटक। फटाफट क्वेश्चन नंबर 22 की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है, तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश और केरल के हिस्सों से जुड़े हुए क्षेत्र को डैश कहा जाता है। तो भाई ये आपका एक डेमो की तरह है, इन फ्यूचर जो आप एग्जाम देने जा रहे हो तो इसी प्रकार से आपका MCQ आ सकता है। भाई एक लंबी चौड़ी लाइन दे देंगे, एक खाली स्थान दे देंगे, रिक्त स्थान दे देंगे, चार ऑप्शन दे देंगे और आपको पूछेंगे कि बताओ। अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ रखी है बारीकी से तो आपको पता होगा। चलिए तो इसने पूछा है कि तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश और केरल के मतलब जो तीनों क्षेत्रों को मिलाकर एक नाम दिया गया, उस नाम को क्या कहते हैं, वो कौन सा नाम है? तो चार ऑप्शन है, ए तमिलाक, बी तमिलकम, सी तामियाके और डी है इनमें से कोई नहीं। अब भाई देखो हम जैसे दिमाग लगाएंगे, जैसे मैं MCQ में दिमाग लगाता था, आप भी सोचोगे कि यार तमिल आक, तमिल का तो तमिलनाडु हो गया, आक का मतलब आंध्र प्रदेश हो गया, का का मतलब केरल हो गया, तो यही होगा इसका। तो ऐसे दिमाग लगाते हैं और गलती कराते हैं, जबकि एनसीईआरटी में साफ दे रखा है। तो चलिए इसका राइट आंसर है बी तमिलकम। अगर आपको मालूम है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपको ये मालूम नहीं था तो अब आपको मालूम पड़ गया। तो ऐसे आपकी हेल्पफुल हो रही है ना ये वीडियो। तो भाई देखो सपोर्ट करोगे तो हर चीज़ आप यार देखो, एक तरफा सपोर्ट अच्छा नहीं होता ना यार। मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, आपको लग रहा है कि क्यों मेरे लिए मेरे क्या कर रहा है, मेरे को तो आता है पहले से ही। तो भाई ऐसी यार सोच मत रखनी, प्लीज़ रिक्वेस्ट है यार। देखो सपोर्ट करोगे तो मेरा उद्देश्य कोई ज़्यादा नहीं है, मेरा उद्देश्य यही है आप लोगों की मेहनत, आप लोगों की सफलता। मेरा क्या है, मैं तो ये वीडियो बना रहा हूँ। भाई ये बस एक है कि आप लोगों की नॉलेज अच्छी होनी चाहिए। जब वहाँ पर एग्ज़ाम देने बैठो तो ये नहीं कि अपने पीछे के जो स्टूडेंट हैं या जो फ्रेंड है उनसे भाई ये पूछो, अगर उसको नहीं मालूम है तो आप उसकी मदद कर दो, पहले अपने आप पे भरोसा रखो ना। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस के ऊपर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है, गुप्त साम्राज्य का उदय किस शताब्दी में हुआ? तो गुप्त साम्राज्य के बारे में पूछ रहे हैं, मौर्य साम्राज्य के बारे में नहीं है, कहीं गलती करके आ जाऊं। गुप्त साम्राज्य का उदय कब हुआ था? चार ऑप्शन है, ए चौथी शताब्दी में, बी पांचवी शताब्दी में, सी छठी शताब्दी में और डी दूसरी शताब्दी में। एनसीईआरटी में साफ पेजों पे दिया है, लेकिन पढ़े कौन। चलिए राइट आंसर है ए भाई बातों को बुरा मत मान लेना, ये तो थोड़ा बस मनोरंजन के लिए ऐसे ही। चलिए फटाफट क्वेश्चन नंबर 24 की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है, प्रयाग प्रस्तुति की रचना किसने की? क्वेश्चन नंबर 24 बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रयाग प्रस्तुति की रचना किसने की? एनसीईआरटी में सात पेजों पर दे रखा है क्वेश्चन नंबर 24। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 के चार ऑप्शन की। ए मैगस्थनीज ने, बी हरिसेन ने, सी चाणक्य ने और डी समुद्रगुप्त ने। तो यार पूरे चैप्टर में मैगस्थनीज और चाणक्य घूम रहे हैं, उन्होंने की होगी, है ना? गलत। राइट आंसर है बी हरिसेन ने। जिन्होंने सोचा सही है, ऑल द बेस्ट भाई, और क्या कर सकता हूँ, ऑल द बेस्ट. अच्छी है आपकी प्रिपेयर अच्छी हो रही है, तैयारी अच्छी हो रही है। और मैं तो ये भगवान से प्रेयर करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए इतनी मददगार हो कि इसमें से ही सारे क्वेश्चन उठ के आ जाएं, या जो हमने फर्स्ट वीडियो बनाई है उसी में से उठ के आ जाएं, ताकि आपने अगर ये वीडियो हमारी देखी है तो कह सको कि हाँ यार बंदे की वीडियो थी उसमें से आए काफ़ी। चलिए फटाफट क्वेश्चन नंबर 25 की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 पूरा डेमो है, पूरा डेमो है। ये पागल करने वाले क्वेश्चन है, इस, इसी तरह से आते हैं आपके, यही, यही घुमाएंगे आपको। तो क्वेश्चन नंबर 25 है, हरिसेन डैश और उन्होंने डैश भाषा में पर, प्रयाग प्रस्तुति की रचना की थी। देखिए अब यहाँ पे एक नॉलेज भी देना चाहता हूँ कि जैसे मान लो क्वेश्चन नंबर 24 और 25 है, एक साथ आए हैं, तो आप नीचे वाले क्वेश्चन से भी कभी-कभी ये होता है कि अंदाज़ा लगा ला करो, कभी-कभी दोनों क्वेश्चन सेम होते हैं। जैसे कि ऊपर था कि प्रयाग प्रस्तुति की रचना किसने की थी, अब हम सोच रहे थे, वहीं क्वेश्चन नंबर 25 पूछ रहा है कि हरिसेन ने प्रयाग प्रस्तुति की रचना की थी, तो यहाँ से एक आइडिया लग गया और ऊपर का टिक लगा दो, एक नंबर आ गया। तो कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं जो कि दोनों सेम होते हैं, और आपकी एग्जाम्पल दूंगा मैं आगे जाके। चलिए तो ये पहले 25 क्वेश्चन की, ये 25वां क्वेश्चन है, इसका सॉल्व कर लेते हैं। तो हरिसेन ने डैश और उन्होंने भाषा में प्रयाग प्रस्तुति की रचना की थी। तो देखिए कंडीशन क्या है, मैंने आपको बता दिया, अब आप देख सकते हो कंडीशन के हिसाब से चलना है। तो ए है योद्धा थे और पाली, बी है सैनिक थे और दूसरा इसका है हिंदी, सी है समुद्रगुप्त के राजकवि थे और संस्कृत। तो भाई ये ऑप्शन दिए हैं इन्होंने। चलिए क्या है इसका सही आंसर, क्या है इसका? आप पूछ रहे होंगे कि डी का है इसका ऑप्शन, तो भाई कुछ भी समझ लो डी का तो। चलिए वैसे तो ए और बी और सी में से ही है इसका सही आंसर, सोच लिया। चलिए इसका राइट आंसर है सी, इसका राइट आंसर है सी। हरिसेन समुद्रगुप्त के राजकवि थे और उन्होंने संस्कृत भाषा में प्रयाग प्रस्तुति की रचना की थी। ठीक है, देखिएगा आपका। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। क्वेश्चन नंबर 25 भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डैश, शुरुआत में डैश कर दिया, डैश नामक एक कहानी में बताया गया है कि एक कुटिल, मतलब कि एक चालाक राजा, एक चतुर राजा की प्रजा दुखी रहती है। भाई कौन सी कहानी है, पढ़ रखा है, याद दिलाएं, ये बॉक्स में है।
और सी एनसीईआरटी में ही है। चलिए सोच लिया। चलिए गत तिंदु, गत तिंदु इसका सही आंसर है। गत तिंदु नामक एक कहानी में बताया गया है कि एक कुटिल राजा की प्रजा दुखी रहती थी। क्वेश्चन नंबर 27 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है हमारा, डैश भाषा में गृहपति का प्रयोग छोटे किसानों और जमींदारों के लिए किया जाता था। ये एनसीईआरटी बुक में है, आपके बॉक्स में है, आप चेक कर सकते हो। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये एक पूरी तरीके से डेमो है। इसी प्रकार से एक आपको लाइन दी दी जाएगी, उसमें से कुछ भी आपको गैप देके चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे और आपका वो MCQ तैयार हो गया एक मार्क्स का। तो वो कहीं से ही नहीं है, आपकी एनसीईआरटी से ही है। चलिए चार ऑप्शन देखते हैं, ए प्राकृतिक, बी संस्कृत, सी पाली और डी इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपने एनसीईआरटी बुक चेक कर ली हो या नहीं की है तो जाके चेक कर लेना। अगर आपको मालूम है तो बहुत अच्छा है। तो इसका राइट आंसर है सी, पाली भाषा में गृहपति का प्रयोग छोटे किसानों और जमींदारों के लिए किया जाता था। चलिए अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 28, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अच्छा भी है। और अब हम क्वेश्चन नंबर 28 में अगर हम आपको बताएं तो जो अपने Chapter नंबर 2 है एनसीईआरटी का Class 12th का हिस्ट्री का, तो उसके कुछ जो अंतिम पेज हैं, अब वहाँ से हमारे MCQ की जो सीरीज़ है वो स्टार्ट हो रही है। तो आप देख सकते हो जो Chapter नंबर 2 है उसके पिछले जो अंतिम पेज हैं, कुछ अंतिम पेज वहाँ से अभी आपको जानने को मिलेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 28 है हमारा, डैश संस्कृत में लिखी गई कन्नौज के शासक हर्षवर्धन की जीवनी है। और मैं आपको बता दूं कि जो हमारा क्वेश्चन नंबर 28 हमको एक नॉलेज और देता है कि हमको कोई भी टॉपिक हो, कोई भी पॉइंट हो, उसके बारे में अच्छी खासी जानकारी हो तभी हम अपने MCQ को कवर कर पाएंगे। मैं आपको अभी बताऊंगा थोड़ी देर पहले, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। डैश संस्कृत में लिखी गई कन्नौज के शासक हर्षवर्धन की जीवनी है। तो चार ऑप्शन दिए हैं, हर्षदायक, बी हर्षचरित्र, सी हर्ष जीवन और डी इनमें से कोई नहीं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ज़्यादातर स्टूडेंट्स होते हैं कि यार सेम कौन सा है, बिल्कुल सेम सेम ढूंढते हैं और उसको टिक लगा देते हैं। जैसे कि यार अगर यहाँ पे हर्षवर्धन दे रखा है तो उसकी जीवनी भी हर्षदायक होगी या हर्ष जीवन होगा। ज़्यादातर अगर जिन्होंने नहीं पढ़ रखा होगा तो वो तुक्का लगाएंगे तो वो सी पे लगाएंगे, हर्ष जीवन, हर्षवर्धन की जीवनी हर्ष जीवन, लेकिन ये गलत है। इसका राइट आंसर है बी हर्षचरित्र। और मैं यहाँ पे आपको बता दूं, मैं जो आपको बता रहा था, अब देखो आपको नॉलेज कैसे हुई। पहली तो ये आपको नॉलेज होगी कि हर्षवर्धन की जीवनी हर्षचरित्र एक बुक है, वो है। दूसरी, हर्षचरित्र हर्षवर्धन की जीवनी है और हर्षवर्धन कन्नौज के शासक हैं, और हर्षचरित्र एक किताब है जो कि संस्कृत में लिखी गई है। तो ऐसे ऐसे आपको पॉइंट याद हो गए। अगर क्वेश्चन ने पूछ लिया कि संस्कृत जो हर्षचरित्र है वो कौन सी भाषा में लिखी गई है, तो आपको मालूम होना चाहिए संस्कृत में। हर्षवर्धन कहाँ के शासक हैं? कन्नौज के शासक हैं। तो ऐसे आपको पॉइंट याद हो गए।
चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर उनतीस है आपका, हर्ष चरित्र के लेखक कौन है? अब यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि हर्ष चरित्र के लेखक कौन है? ए चाणक्य, बी हरिसेन और सी बाणभट्टाचार्य। तो देखिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और डी है इनमें से कोई नहीं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, गूगल पे नहीं, बुक में नहीं, माइंड में, ताकि आपको याद रहे, क्योंकि क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछ लिया जा सकता है आपसे। अगर घुमा के पूछ लिया जा सकता है तो आपको मैंने पहले ऊपर बता दिया कि पॉइंट और उससे जुड़े रिलेटिव आपको मालूम होना चाहिए। जैसे कि हमने हर्ष चरित्र के बारे में जान लिया, अब हर्ष चरित्र के लेखक कौन है ये नहीं मालूम है, बना दिए एक MCQ. चलिए, ए चाणक्य, बी हरिसेन और सी बाणभट्टाचार्य, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है सी बाणभट्टाचार्य। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीस के ऊपर। क्वेश्चन नंबर तीस भी काफी अच्छा है। प्रभावती डैश की पुत्री थी। लो जी, घूम गया दिमाग, नहीं मालूम। अगर मालूम होगा तो एक नंबर पक्का है। चलिए पहले ऑप्शन की बात कर लेते हैं। ए चंद्रगुप्त द्वितीय की, बी अशोक की, सी चाणक्य की और डी इनमें से कोई नहीं। तो भाई कुछ ही ऐसे होंगे जो अशोक लगाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर को मालूम होगा कि अशोक के एक लड़का था और एक लड़की थी और दोनों का नाम आपको मालूम होगा, तो अशोक तो नहीं है इसका। चाणक्य के बारे में मैं अगर आपको बताऊं तो चाणक्य जी की शायद जहाँ तक मुझे मालूम है, ऐसा नहीं कि ना जानकारी नहीं, जहाँ तक मुझे लगता है शायद उन्होंने शादी ही नहीं की थी या फिर वो तो एक ब्रह्मचारी थे। तो अब क्या बचा, चंद्रगुप्त द्वितीय। जी हाँ, इसका राइट आंसर है चंद्रगुप्त द्वितीय। देखिए कभी-कभी जहाँ पर एनसीईआरटी बुक से पढ़ी हुई चीज़ें काम नहीं आती हैं, वहाँ पे आती है आपकी सेल्फ नॉलेज। सेल्फ नॉलेज का मतलब समझ रहे हो, दिमाग लगाओ। चलिए क्वेश्चन नंबर इकतीस की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस है हमारा, प्रभावती का विवाह, सॉरी यहाँ पर एक गलत कर रखा है, देखिए मैं आपको बता दे रहा हूँ, विवाह है ये, विवाह है ये। प्रभावती का विवाह किस परिवार में हुआ था? तो चार ऑप्शन दिए हैं, ए बिड़ला परिवार में, बी सिंध परिवार में, या सी वकाटक परिवार में, या डी इनमें से कोई नहीं। तो भाई पहले बता दिया, गलतियों पे ध्यान नहीं दे रहा मैं, साथ साथ गलती बता दे रहा हूँ। प्रभावती का विवाह किस परिवार में हुआ था? चार ऑप्शन है, बिड़ला परिवार में, सिंध परिवार में, वकाटक परिवार में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है सी वकाटक परिवार में। चलिए स्टूडेंट अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस के ऊपर। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, मिट्टी के कटोरे और थालियों पर चमकदार कलई को डैश कहा जाता था। तो भाई ये भी आपके एनसीईआरटी में चार ऑप्शन दिए हैं, काला बर्तन कहा जाता था उसे, या ईश्वर का कटोरा कहा जाता था, बी ऑप्शन है, या सी उत्तरी कृष्ण मार्जित पात्र, या डी इनमें से कोई नहीं। तो I hope कि आपको मालूम होगा, इसका राइट आंसर है सी उत्तरी कृष्ण मार्जित पात्र। चलिए अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर तैंतीस के ऊपर। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, उत्पादकों और व्यापारियों के संघ को डैश कहते थे। क्या कहते थे भाई? ये क्लास इलेवेंथ में ही पढ़ा है और हमने Class 12th में ही पढ़ा है, Chapter नंबर टू में ही पढ़ा है, तो मालूम होना चाहिए। उत्पादकों मतलब कि जो किसान वगैरह थे या जो भी अपने प्रोडक्ट का उत्पाद करते थे और जो व्यापारी थे उनकी एक संघ थी, उनका एक संगठन था, उसे क्या कहते थे? ए श्रेणी, बी सम्मेलन, सी व्यापार की रात, या डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आपको मालूम है क्योंकि क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है, Class 12th में पढ़ा है, अगर आपको मालूम है तो इसका राइट आंसर है ए श्रेणी, और इंग्लिश में कहते हैं गिल्ड। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस के ऊपर। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है हमारा, तमिल भाषा में धनी व्यापारियों को डैश कहते थे। ध्यान से सुनिए, तमिल भाषा में धनी व्यापारियों को डैश कहते थे। ए मत्सतुवन, बी सत्वहा, सी लाजुवा और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है मत्सुवन, तमिल भाषा में कहते थे। और सत्वा की नॉलेज दे दे रहा हूँ, सत्वा शायद आपको पाली या फिर प्राकृतिक भाषा में कहते थे सत्वा, ये भी धनी व्यापारियों के लिए इस्तेमाल होता था, लेकिन पाली या प्राकृतिक भाषा में। ये आप कमेंट सेक्शन में बताएं एनसीईआरटी में से देखकर। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस के ऊपर। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, ब्राह्मी लिपि का अनुवाद किस लिपि से किया? भाई बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ब्राह्मी लिपि का अनुवाद किस लिपि से किया? चार ऑप्शन है, ए बंगाली लिपि, बी देवनागरी, देवनागरी लिपि, सी ए और बी दोनों, या डी इनमें से कोई नहीं। देखिए अगर जिस, जिस बच्चे ने अच्छे से पढ़ाई कर रखी है वो इसका बिल्कुल करेक्ट जवाब देगा, वरना ज़्यादातर बोलेंगे ए, ज़्यादातर बोलेंगे बी, कुछ बोलेंगे बंगाली लिपि, कुछ बोलेंगे देवनागरी लिपि। मतलब समझ रहे हो आप, समझ गए। तो इसका राइट आंसर है सी, दोनों से ही किया था। और किसने किया था? जेम्स प्रिंसेप ने, हमने शुरुआत में देख लिया। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस के ऊपर। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, खरोष्ठी लिपि का अनुवाद डैश भाषा में किया था। तो भाई देखिए जो इस Chapter के सबसे ज़्यादा मेन मुझे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लगे, MCQ लगे, वो ज़्यादातर तो यही है, क्योंकि यार ब्राह्मी लिपि का एक टॉपिक बन जाता है, खरोष्ठी लिपि का एक टॉपिक बन जाता है, पूरा जेम्स प्रिंसेप के ऊपर बन जाता है कि जेम्स प्रिंसेप ने कौन सी लिपि का किस लिपियों से अनुवाद किया, किस भाषा का किया, तो ये एक टॉपिक बन जाता है बड़ा। तो यहाँ पर जान लिया हमने ब्राह्मी लिपि का। अब बात करते हैं खरोष्ठी लिपि का, जो कि क्वेश्चन नंबर छत्तीस है। खरोष्ठी लिपि का अनुवाद डैश भाषा में किया था, कौन सी भाषा में किया था? ए यूनानी भाषा में, बी फारसी भाषा में, या सी उर्दू भाषा में, या डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए अगर आपने पढ़ रखा है और मुझे पता है कि आपको इसका सही जवाब मालूम है, तो इसका राइट आंसर है ए, यूनानी भाषा में खरोष्टी लिपि का अनुवाद किया था। ज़्यादातर स्टूडेंट्स कंफ्यूज आते हैं, वो गलती कर देते हैं, ब्राह्मी लिपि का यूनानी भाषा में लिख देते हैं और खरोष्टी लिपि का बंगाली। तो आज कंफ्यूजन दूर कर लो, खरोष्टी लिपि का अनुवाद यूनानी भाषा में किया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस के ऊपर बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मी लिपि का अर्थ कब निकाला? तो चार ऑप्शन है, ए 1838 ईस्वी में, बी 1840 ईस्वी में, सी 1832 ईस्वी में, डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए एनसीईआरटी में सात पेजों पे दे रखा है और I hope कि आपको मालूम भी होगा। तो इसका राइट आंसर है ए 1838 ईस्वी में। तो स्टूडेंट्स आपने एक बात नोटिस कर ली कि हमने जेम्स प्रिंसेप से रिलेटेड जितने भी MCQ बन सकते थे सभी को कवर कर लिया। जैसे कि जेम्स प्रिंसेप कौन है, तो मैंने आपको शुरू में बता दिया कि ये ईस्ट इंडिया कंपनी में कार्यरत थे और खरोष्टी और ब्राह्मी लिपि की जो खोज थी या जो अर्थ निकाला था वो कौन थे, तो जेम्स प्रिंसेप आपको मालूम है। अच्छा, जो एक और MCQ बन सकता है कि ब्राह्मी और खरोष्टी लिपि का अर्थ कौन-कौन सी लिपियों में निकाला गया था, तो ये भी हमने MCQ में बात कर लिया। साथ के साथ अब ये भी बात कर ली कि कब निकाला था, तो ये भी मान लिया। तो अगर आपके एग्जाम में जेम्स प्रिंसेप से रिलेटेड कोई भी MCQ आता है तो अब प्लीज़ गलती करके मत आ जाना, रिक्वेस्ट है मेरी। चलिए अब बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा क्वेश्चन नंबर अड़तीस, देवानाम प्रिय। तो देवानाम प्रिय का शाब्दिक अर्थ होता है ए देवताओं का दुश्मन, बी देवताओं का दूत, सी देवताओं का प्रिय और डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ज़्यादातर ज़्यादातर गलती क्या करेंगे, देवता, देवा नाम आ रहा है ना, बस देवता, तो ये सेम चीज़ देखकर टिक कर देते हैं। लेकिन ध्यान से देखो एनसीईआरटी में दे रखा है और थोड़ा दिमाग लगाओ अपने पे, ब्रेन पे असर डालो कि यार क्या है ये देवा नाम प्रिय, मतलब इसको तोड़ो, इसका संधि विच्छेद करो तो एक साफ दिख के आ रहा है देवा नाम प्रिय, मतलब देवताओं का प्रिय, जो कि ऑप्शन सी है। इसका राइट आंसर है सी, देवताओं का प्रिय। चलिए अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर, जो कि क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, पियदसी। यहाँ पर थोड़ा गलत है पियदसी, लेकिन कोई नहीं, आपको समझ में आना चाहिए, नॉलेज में होना चाहिए। पियदसी का शाब्दिक अर्थ होता है ए देखने में सुंदर, बी पुराना दशक, सी प्यारे गुलाम या डी इनमें से कोई नहीं। देखिए मैंने आपको बता दिया कि जो ये पियदसी है थोड़ा सा गलत है, लेकिन नॉलेज आपको मालूम चाहिए कि पियदसी आपको मालूम है ना, बस दैट्स इनफ। तो पियदसी का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो यहाँ पर ज़्यादातर दिमाग लगाओगे, पिया दसी, दसी मतलब दास, मतलब प्यारे गुलाम, पिया दसी, दसी मतलब दशक, मतलब पुराना दशक। तो इस प्रकार से आप तुक्का लगाते हो, इसलिए मैंने ऑप्शन में डाले हैं। तो इसका राइट आंसर है ए।
क्योंकि जब cbse exam में आपके MCQ आएंगे तो वो आसान आसान थोड़े दे देंगे, ऐसे आपको ऑप्शन देंगे ताकि आपका दिमाग घूम जाए, नंबर कटवाएंगे वो आपके। लेकिन हमने तो ये वीडियो देख ली ना, कैसे काटेंगे नंबर। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 40 के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर 40 है हमारा, पुराणों की संख्या कितनी है? ए 21, बी 24, सी 18, डी 33। तो क्या इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर है सी। चलिए अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना इकतालीसवां, जो कि है स्वेन त्यानसंग कौन था? स्वेन त्यानसंग कौन था? ए राजा, बी सिपाही, सी चीनी यात्री, डी भिखारी। है कोई आइडिया कौन था ये? चलिए इसका राइट आंसर है सी, चीनी यात्री। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 42 के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर 42 है हमारा, छठी से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध के सबसे शक्तिशाली महाजनपद के रूप में उभरने में जिस धातु का योगदान रहा वह है ए तांबा, बी लोहा, सी सोना, डी चांदी। तो भाई मेरे को लग रहा है कि ये क्वेश्चन पूछा गया है आपसे। आप ना 2019 और 20 का प्री बोर्ड प्री बोर्ड का कोई भी या बोर्ड का एग्जाम चेक करिए, मुझे लग रहा है मैं गलत नहीं हूँ तो ये क्वेश्चन पूछा गया आपसे। तो ये पूछ रहा है कि जो छठी से चौथी ईसा शताब्दी में मगध इतना शक्तिशाली रहा उसके पीछे ऐसा कौन सा धातु था? तो इसका राइट आंसर है बी लोहा। अब बात करते हैं अपने अंतिम क्वेश्चन के ऊपर, जो कि है क्वेश्चन नंबर 43, 16 महाजन पदों में से मगध के शक्तिशाली होने के पीछे क्या कारण थे? ए सेना में हथियारों की भरमार, बी लोहे के बड़े कारखाने व हथियारों का संचालन, सी महत्वाकांक्षी शासकों का होना तथा जलमार्ग से व्यापार करना, या डी उपरोक्त सभी। सबको मालूम है इसका राइट आंसर है डी। अब मैं जो यहाँ पे आपको एक बात बताऊंगा वो आपके 6 नंबर या आपका 8 नंबर जितने भी आए, एक लॉन्ग क्वेश्चन हो सकता है, साथ के साथ बहुत बड़ी सीख दे सकता है। देखिए आपको मान लीजिए ये MCQ में दे रखा है कि 16 महाजनपदों में से मगध के शक्तिशाली होने के पीछे क्या कारण थे, ये दे रखे हैं, एक नंबर का दे रखा है ये, और आपके लिए ऑप्शन दे रखे हैं, और इसका आंसर है उपरोक्त सभी। ठीक इसके साथ साथ आपने जब अपने अगले क्वेश्चन पे गए, आपके फाइनल की बता रहा हूँ, कोई भी एग्जाम हो उसमें इसी को लॉन्ग क्वेश्चन में दे रखा है, 8 मार्क्स का 6 मार्क्स का, कि महा मगध के एक महाशक्तिशाली महाजनपद होने के पीछे कारणों की समीक्षा कीजिए या प्रकाश डालिए, जिस तरीका भी क्वेश्चन आए तो आप अपने उन MCQ के पेजों पे आइए और सेम टेप दीजिए इसको। जैसे कि पॉइंट बना लीजिए ए कि मगध आखिर शक्तिशाली क्यों है। ए सेना में हथियारों की भरमार का होना, कैसे थी क्या थी एक्सप्लेन कर दो कुछ लाइनों में। बी लोहे के बड़े बड़े कारखाने और हथियारों का संचालन होता था मगध में, तो इसके पीछे भी एक मर्ग था। सी महत्वाकांक्षी शासकों का होना, इस वजह से भी मगध शक्तिशाली था 16 महाजन पदों में से।
डी, जल मार्ग से व्यापार करना, इस वजह से भी शक्तिशाली था। तो देखिए आपके एक नंबर के MCQ ने आपके छः और आठ नंबर का उसी पेपर में आपको उसका आंसर मिल गया। तो ये मैं आपको सीख देना चाह रहा था, ये मैंने इस्तेमाल किया, मैंने यूज़ किया है। तो भाई एक्सपीरियंस मैंने आपके साथ शेयर किया, क्योंकि अच्छी बातें हमेशा शेयर करो। और भाई अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लो, क्योंकि आपने इतनी वीडियो देख ली तो इतना तो अंदाज़ा लगा लिया होगा कि बंदे के अंदर एक्सपीरियंस तो है इतना, क्योंकि जिस प्रकार से कोई मैकेनिक या कोई व्यक्ति उस चीज़ के बारे में अंदाज़ा लगा लेता है कि हाँ भाई ये चीज़ है, तो ठीक वैसे ही एक स्टूडेंट अपने टीचर या पढ़ाने वाले के तय करता है या उसको परखता है कि हाँ भाई ये मुझे पढ़ा सकता है कि नहीं। तो भाई इतनी वीडियोस देख ली आपने, ये इतनी बड़ी वीडियो देख ली, आपको खुद अब क्या महसूस लग रहा है, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या ये सभी MCQ आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि नहीं, क्या ये NCERT से है कि नहीं, क्या आपकी नॉलेज बढ़ी कि नहीं। तो भाई ये कमेंट सेक्शन में बताएं। और भाई मैं एक ही चीज़ कहूँगा, ऑल द बेस्ट आपके एग्ज़ाम के लिए। भगवान आपको काफ़ी अच्छे नंबर नहीं, एकदम टॉप अच्छे नंबरों से पास करे। सो अभी के लिए thank you, good bye.